तौहीन रसालत और तौहीन कुरान करने पे कानून क्या कहता है और मीडिया पे भी बाज़ ऐसी खबरें फैलाई जाती हैं जिसकी वजह से इंतशार फैलता है। सर 295 सी और 295 बी, इन दोनों में फ़र्क क्या है?
जी। जी। जब कोई शख्स हज़रत अंबिया अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन करेगा तो उस पर दो सौ पचानवे सी टू नाइन्टी फाइव सी अप्लाई होगी, जिसकी सज़ा सज़ाए मौत है। जब भी कोई ख़बर आती है और गुस्ताखी वाक़तन होती है, आप काइंडली लोगों को समझाएं, भाई इस मैसेज को फॉरवर्ड ना करें।
अस्सलाम वालेकुम, this is Faisal Khan Suri. नाज़रीन, बहुत अहम टॉपिक पे आज हम आपके साथ डिस्कशन करना चाह रहे हैं, चूँकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो गुमराह हो चुके हैं, जिनको अवेयरनेस नहीं दी जाती, बताया नहीं जाता कि तौहीन रसालत क्या है, तौहीन कुरान क्या है, और बहुत से ऐसे मामलात हैं जिनके बारे में हम डिस्कशन करना बेहतर नहीं समझते और डरते हैं कि शायद हमें कोई मार देगा, हमें आ, कुछ गलत चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन आज मैं आपके सामने ऐसा प्रोग्राम लाया हूं जिसमें हम बहुत से अहम पॉइंट्स पे डिस्कशन करेंगे और बताएंगे कि तौहीन रसालत और तौहीन कुरान करने पे आ, कानून क्या कहता है, कौन सी सज़ाएं हो सकती हैं इस पे। चूँकि कुछ दिन पहले भी तौहीन रसालत हुई और बहुत से लोगों ने इंतशार फैलाने की भी कोशिश की और मीडिया पे भी बाज़ ऐसी खबरें फैलाई जाती हैं जिसकी वजह से इंतशार फैलता है। तो सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। आज मेरे साथ एडवोकेट मोहम्मद कैस हुसैन राजपूत मौजूद हैं। सर, कैसे मिजाज हैं आपके?
जी अल्हम्दुलिल्लाह। फैसल, आप खैरियत से हैं? आपकी तबीयत ठीक है?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
जज़ाक।
कैसा बताइएगा कि तौहीन रसालत असल में है क्या?
हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल साहब देखें, तौहीन रिसालत बेसिकली जो वर्ड है, आप इसको अगर कैटेगराइज करें, डिवाइड करें, तौहीन रिसालत, तौहीन से मुराद यानी आप इस लफ्ज़ को अगर कैटेगराइज करें तो दो लफ्ज़ बनते, तौहीन रिसालत, मतलब तौहीन करेगा किन की?
हम्म।
रिसालत की, यानी तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर हमारे आखिरी नबी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में या किसी भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कोई शख्स कोई ऐसा लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से निकालता है जिससे उनकी शान में या उनके जो मनसब नबूवत है उसमें कोई फ़र्क पड़ता है, या नाउज़ बिल्लाह आप कह लें कि उनकी तौहीन होती है, जिसे हम हतक अमेज़ लफ्ज़ कहते हैं, इसको कहा जाता है कि ये तौहीन रिसालत है।
हम्म। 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 बिल्कुल ठीक।
जी।
चूँकि हमारे नाज़रीन तौहीन रसालत के बारे में समझ चुके हैं, तौहीन कुरान के बारे में बताइएगा ज़रा, ये क्या होता है?
जी। हाँ, तौहीन कुरान भी ऐसे ही है जैसे आपने अभी तौहीन रिसालत के बारे में पूछा। कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने आखिरी किताब करार दिया, हम हम सब मुसलमान इसको पढ़ते हैं, हमारे ईमान का हिस्सा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल होने वाली किताब है।
हम्म। हम्म। बेशक बेशक बेशक। हम्म बेशक।
अब कोई शख्स कुरान मजीद में किसी किस्म की मॉडिफिकेशन करने की कोशिश करे या कोई अमेंडमेंट करने की कोशिश करे या फिर उसका तर्जमा, उसकी ट्रांसलेशन को गलत तरीके से उसको छापने की कोशिश करे, शाया करने की कोशिश करे, या इसके अलावा कुरान मजीद को नाउज़ बिल्लाह कोई शहीद कर दे और इंटेंशनली कर रहा हो ये सारे काम, वो उसको मालूम भी है वो क्या कर रहा है, तो फैसल साहब इसको कहा जाता है तौहीन कुरान हुई है, यानी कि तौहीन कुरान है ये।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म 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 बिल्कुल ठीक। हम्म, बिल्कुल ठीक। तौहीन रसालत और तौहीन कुरान जैसे वाक़यात क्यों पेश आते हैं? हमारी आवाम को क्या अवेयरनेस नहीं है, समझ नहीं है, या जानबूझ के इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं?
हाँ, इसमें बेसिकली फैसल साहब ये आपने बहुत अहम क्वेश्चन जो है ना ये यहाँ पे रेज़ किया है। देखें, तौहीन रिसालत का वाक़या हो, तौहीन कुरान का वाक़या हो, या आप तौहीन मज़हब की बात करें, यानी मैं इस्लाम की बात कर रहा हूँ, मुसलमान तो कभी भी नहीं चाहेगा कि वो किसी के मज़हब के बारे में, मज़हबी शख्सियात के बारे में।
हम्म हम्म बेशक। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
देखें, अगर आप क्रिश्चियनिटी की बात करें, वहाँ पे ईसा अलैहिस्सलाम है।
बिल्कुल।
हमारे ईमान हमारा ईमान मुकम्मल ही तब होता है जब हम ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लेकर आते हैं कि वो अल्लाह के पैगंबर हैं, अल्लाह के रसूल हैं।
बिल्कुल ठीक। हम्म
इसी तरह अगर ज्यूश की तरफ आप चले जाते हैं, वहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम हैं या उज़ैर अलैहिस्सलाम की आप बात करते हैं, हमारा ईमान तब भी मुकम्मल होगा जब आप उन पर ईमान लाएंगे।
हम्म बेशक बेशक।
मुसलमान कभी भी किसी भी मज़हब के बारे में, मज़हबी शख्सियात के बारे में तौहीन आमेज़ या हतक आमेज़ अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करेगा।
हम्म हम्म हम्म
अब आपने क्वेश्चन किया कि ऐसे वाक़यात क्यों होते हैं।
हम्म
सबसे पहले मेरा ख्याल आपको ये क्वेश्चन भी करना चाहिए था साथ कि ऐसे वाक़यात कौन करता है।
बिल्कुल।
तो जी फैसल साहब, इसमें मैं इसका आंसर कर दूं आपको, ऐसे वाक़यात कौन करता है।
हम्म हम्म
तो ऑब्वियसली फैसल साहब, वो लोग जो इस्लाम के दुश्मन हैं, जो इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं, और इसके बाद Pakistan के ख़िलाफ़ हैं, Pakistan के अमन व अमान के दुश्मन हैं, और इससे आगे चलते हैं तो पूरी दुनिया के अमन व अमान के दुश्मन हैं।
हम्म हम्म
क्योंकि जब तौहीन रिसालत होगी, अल्लाह ना करे जब तौहीन कुरान होगी या तौहीन मज़हब होगी, तो ऐसी सूरत हाल में फैसल साहब ना सिर्फ Pakistan का या Pakistan की किसी स्पेसिफिक सोसाइटी का, बल्कि डेफिनेटली पूरी दुनिया का अमन व अमान जो है ख़राब होगा।
हम्म हम्म बेशक।
वो कैसे होगा? देखें, जब कहीं पे भी ऐसा वाक़या होता है तो आपने देखा लोग बड़े पुरअमन नहीं होते और लोग इंतशार में आ जाते हैं, और लोगों की कोशिश होती है कि एक से बढ़ के एक जो है कानून को हाथ में ले और उसको जो है सज़ा पहुंचाए।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो ये वाक़यात जो हैं ऑब्वियसली वो लोग जो इस्लाम के दुश्मन हैं, Pakistan के अमन व अमान के दुश्मन हैं और पूरी दुनिया के अमन व अमान के दुश्मन हैं, ये वाक़यात वो लोग कर रहे हैं और इसके पीछे बाकायदा उन लोगों की फंडिंग भी है।
हम्म अच्छा। हम्म
जी जी बिल्कुल फैसल साहब, ज़ाहिर देखें ना, एक आम सादा से बंदे को क्या ज़रूरत पड़ी है कि वो जो है ना अब तौहीन रसालत की तरफ निकल पड़े। मैं मुसलमान के अलावा बात कर रहा हूँ, एक गैर मुस्लिम Pakistan के अंदर रहता है, आपने आप interviews करते हैं, आप उनसे सिखों से मिलते हैं, आप ईसाइयों से मिलते हैं, आप हिंदुओं से मिलते हैं, क्या आज तक उन्होंने कभी कहा किसी मुसलमान ने उनको किसी किस्म का थ्रेट किया हो या मज़हब के नाम पर उनके साथ जो है ना कोई ऐसी एक्सट्रीमिस्ट एक्टिविटी हुई हो?
हम्म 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 बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल नहीं। बिल्कुल नहीं।
नहीं होती।
हम्म बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं होता।
लेकिन ये काम कौन लोग करते हैं? जो Pakistan के भी दुश्मन हैं, जो इस्लाम के भी दुश्मन हैं और पूरी दुनिया के अमन व अमान के भी दुश्मन हैं।
हम्म बिल्कुल ठीक सर। सर बताइएगा कि तौहीन रसालत करने की कानून में सज़ा क्या है?
हाँ, आ, ये बड़ा अच्छा सवाल आपने किया है। इसमें जो तौहीन रिसालत है, आ, अगर आप Pakistan पीनल कोड को देखें तो उसका जो सेक्शन 295 सी है, 295 सी, 295 सी 1974 के आप अगर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो अमेंडमेंट देखेंगे, आप उसको पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि दो सौ पचानवे सी उस वक्त अप्लाई होती है जब कोई शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी भी अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अक़दस में हतक अमेज़ या तौहीन अमेज़ अल्फाज अपनी ज़ुबान से कहता है या लिखता है या उसकी जो कह लें कि वो पब्लिसिटी करता है, तो ऐसे शख्स के ऊपर पाकिस्तानी पिनल कोड के तहत दो सौ पचानवे सी लगती है और इसकी सज़ा सज़ाए मौत है।
हम्म। हम्म। सर 295 सी और 295 बी, इन दोनों में फ़र्क क्या है?
जी जी हाँ फैसल साहब, बात यह है कि जब कोई शख्स हज़रात अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन करेगा तो उस पर दो सौ पचानवे सी टू नाइन्टी फाइव सी अप्लाई होगी, जिसकी सज़ा सज़ाए मौत है, यानी कि उसको डेथ सेंटेंस जो है ना वो इशू होगी वहाँ से, यानी कि वो कन्विक्शन होगी उस पर।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है,
लेकिन अगर कोई शख्स तौहीन कुरान करता है तो उसको दो सौ पचानवे बी यानी Pakistan पीनल कोड के सेक्शन दो सौ पचानवे बी वो है क्या?
हम्म।
वो है कि जो शख्स कुरान मजीद की तौहीन करेगा, जो मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा होगी जो दो सौ पचानवे बी के तहत होती है।
बिल्कुल ठीक। हम्म। सर ये सारे मामलात हम होते हुए देखते हैं कि तौहीन रिसालत भी होती है और तौहीन कुरान भी होती है।
जी
इन मामलात को हम किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं और सेकेंडली हमारा रिएक्शन क्या होना चाहिए?
फैसल साहब, ये इतना अहम क्वेश्चन है। आ, अब तक बहुत सारे वकला साहिबान से, जजेस साहिबान से, जस्टिस साहिबान से मुलाकातें हुई हैं, उलमा कराम से भी मुलाकातें हुई हैं।
माशाअल्लाह। हम्म।
ये क्वेश्चन उनकी तरफ से भी होता है कि ऐसे वाक़यात हो रहे हैं कि हमारा रिएक्शन क्या होना चाहिए। फैसल साहब, इसमें फ़र्स्ट ऑफ ऑल मैं मैं समझता हूँ कि हमें लोगों को अवेयरनेस देनी चाहिए, हर एक सेगमेंट को।
हम्म।
आप सिर्फ वकला को नहीं पकड़ेंगे, आप जुडिशरी की बात नहीं करेंगे, आप जो है हमारी फोर्सेस की बात नहीं करेंगे, आप पुलिस की बात नहीं करेंगे, आप सबकी बात करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
सबकी जिम्मेदारी बनती है वो सब जो है ट्रेनिंग वर्कशॉप, सेमिनार्स। अगर आप मजहबी लैंग्वेज में बात करें तो मस्जिद में जो जुम्मे के रोज़ खुतबा होता है उस खुतबे भी खुतबे में भी लोगों को बताएंगे कि भाई तौहीन रिसालत का मतलब क्या है, कब लगती है, तौहीन कुरान का मतलब क्या है, कब लगती है, तौहीन मज़हब से क्या मुराद है, कब लगेगा।
हाँ।
यानी ये सारी चीज़ें लोगों को अवेयरनेस होनी चाहिए।
बेशक बेशक।
दूसरी बात दूसरी बात ये है जो मैं ऐड करना चाहता हूँ वो ये है कि आप जब लोगों की ज़हन साजी करेंगे यानी तरबियत करेंगे तो वहाँ पर ये वाला नुक्ता लाजमी डिस्कस करेंगे, ऐसा वाक़या अव्वल तो मुसलमान कभी भी नहीं चाहेगा कि ऐसा वाक़या हो।
हम्म।
एक मुसलमान के ईमान का हिस्सा ये नहीं है कि वो कहे जी वहाँ फ़लाँ जगह पे तौहीन रिसालत हुई है या हो जाए, मुसलमान कभी भी नहीं चाहेगा।
बेशक बेशक। बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल ऐसे।
हम अपने आका व मौला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपने माँ बाप, अपने अहलो अयाल सबसे बढ़ के करने वाले हैं।
चलो।
अगर हम ये नहीं करते हैं, मुसलमान नहीं हैं।
बेशक बेशक। बेशक बेशक।
लेकिन ये वाक़यात अगर अल्लाह ना करे हो जाते हैं, बीइंग आप पाकिस्तानी नेशन, हम सब की ज़िम्मेदारी है कि हम लोग जब भी कोई ख़बर आती है और गुस्ताखी वाक़यतन होती है, अपना थोड़ा सा ज़िम्मेदारी का जो है ना मुजाहरा करें।
हम्म। मुजाहरा करें।
वो क्या मुजाहरा करें? आपके हाथ में मोबाइल है, आप सोशल मीडिया एक्सपर्ट हैं, मैं भी एक लॉयर हूँ, मेरा कोई स्टूडेंट है, मेरे कोई वकील साहब दोस्त हैं, मेरे कोई इमाम साहब हैं, मेरे कोई मस्जिद वाले दोस्त हैं, यानी ओवरऑल कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ।
हम्म।
फैसल साहब, अगर इनके पास ये वीडियो या ये कोई मैसेज या कोई ऐसी चीज़ आ जाती है जिसमें हम कहते हैं ब्लास्फेमी हुई है या तौहीन रिसालत हुई है, मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ, क्या ऐसे मैसेज को, ऐसे वीडियो को फॉरवर्ड करना चाहिए?
हाँ। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
सर देखें, अगर किसी की फैमिली के साथ, किसी की फैमिली के साथ कोई क्रिमिनल एक्टिविटी कर जाए या कोशिश करे, अल्लाह ना करे किसी की फैमिली के साथ, मैं मीन्स मेरा वो औरतों के साथ कोई बदतमीज़ी करता है, क्या वो सारी दुनिया को बताता है?
हम्म। एक्टिविटी, हाँ। हम्म। बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
बताएं, क्या किसी की फैमिली के साथ, किसी की बहन या बेटी के साथ कहीं पे किसी ने कोई ऐसी गलत हरकत की हो, क्या वो मैसेजेस फॉरवर्ड करता है, फिर पूरी दुनिया को दिखाता है कि देखें ये गुस्ताखी हुई, ये मेरी बहन के साथ ऐसा मामला हुआ है, मेरी बहन के साथ इसने बदतमीज़ी की है।
हम्म। नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में होने वाली गुस्ताखी की पब्लिसिटी क्यों करते हैं?
बिल्कुल।
हमें वहाँ पे क्यों नहीं समझ आती? मैं आपके इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से उलमा तक ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ, आपको भी अपनी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। आप अपनी ज़िम्मेदारी अदा करें, लोगों को समझाएं कि अगर वाक़यतन गुस्ताखी होती है, आप काइंडली लोगों को समझाएं, भाई इस मैसेज को फॉरवर्ड ना करें, ये यहीं पर रोक दें इस मैसेज को।
बेशक बेशक। हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल।
आप मैसेज को फॉरवर्ड करते हैं, उससे होता क्या है, लोग मुंतशिर होते हैं, लोगों में जो है क्या जज्बात उभरते हैं, गुस्से में आते हैं, जज्बात में आते हैं, और फिर क्या क्रिमिनल एक्टिविटीज़ जो हैं होती नहीं है वो, लेकिन वो हमें फिर लेबल दिया जाता है ऊपर से International मीडिया की तरफ से कि ये देखें क्रिमिनल एक्टिविटी कर रहे हैं।
बढ़ती हम्म। बिल्कुल ऐसे बिल्कुल। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
तो ये मेरा इसमें पैगाम है कि काइंडली ऐसे मैसेजेस को बिल्कुल फॉरवर्ड नहीं करना चाहिए, ऐसे एक्टिविटीज़ को बिल्कुल लोगों को नहीं बताना चाहिए।
नहीं करना चाहिए। हम्म।
फैसल साहब, आपने मुझसे शायद सवाल नहीं किया, आप यकीन करें, आप आएँ लाहौर सेशन कोर्ट में, आप चेक करें आके कितने ब्लास्फेमी के केसेस चल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप मेरे कितने पुराने और अच्छे दोस्त हैं, मैंने आज तक आपको नहीं बताया, मैंने अभी आपको बताया यहाँ पे कितने ब्लास्फेमी के केसेस चल रहे हैं, किसकी डिटेल क्या है।
नहीं बताया, बिल्कुल नहीं। हम्म। नहीं।
मैं तो वकला को नहीं बताता, क्यों?
हम्म।
क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में अगर वाक़यतन किसी ने गुस्ताखी की है और उसको सज़ा दिलवाना मेरा बीइंग अ लॉयर मेरा काम बनता है।
सल्लल्लाहु। बेशक। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
मैं कोर्ट में उसको कोर्ट में गुड प्रोसीड करूं, जो है अच्छा असिस्ट करूं कोर्ट को, फिर कोर्ट पे छोड़ दूं, कोर्ट फैसला देगी, कानून के मुताबिक देगी, वो अलग सी बहस है, देती है नहीं देती वो अलग सी बात है।
हाँ। हम्म। बेशक, बिल्कुल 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 ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपका।
जी।
आज हमें आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि कैसा आपको तकलीफ़ बार बार दें और हम अपनी ऑडियंस तक आ, हर अच्छा पैगाम पहुंचा सकें।
सर। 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 बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया
आ, मैं ख्वाहिश का इजहार करूंगा यहाँ पे कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जिन लोगों तक ये मालूमात नहीं थी उनको भी मालूम पड़ सके कि हकीकतन मामलात क्या हैं, किस तरह से हमने ख़ुद पे कंट्रोल पाना है और किस तरह से हमने ये सारी चीज़ें फेस करनी है और कानून क्या कहता है।
जी।
इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह ने।